ओम शान्ति आज से हम ग्यान मुर्ली को कुछ अलग तरीकी से एक क्लास का रूप देंगी उसके पीछे एक कारण है बाबा की बच्चे आजकल ग्यान मुर्ली में उतना इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं कोई बात नहीं बाबा कहते हैं बच्चे निर्मान स्वरू बबनो बाबा अलग-अलग ग्यान की युगति देती हैं जैसे जिसको ग्यान समझ आए वैसे ग्यान को समझना चाहिए तो आज की क्लास को एक नया रूप देते हुए सभी बच्चों के लिए बाबा ने कहा कि बच्चे ज्यान सुनना बहुत जरूरी है और बाबा ने यह भी कहा कि मुरली बहुत सुनली सुनाली तो अब पॉइंट बनना है, पॉइंट्स नहीं बनना है बिंदू को याद करना है बिंदू बन कर याद करना है और द्रामा को भी बिंदू समझना है यह हम सभी जानते हैं जो भी संसार में हो रहा है नथिन्यों जो गुजरा हुआ है वही अभी चल रहा है और जो आएगा वह भी पास्ट ही है सो बाबा ने टच कराया कि मीठी बच्चों को अब मुर्ली एक नए तरीके से एक क्लास के रूप में परिवर्दत करके सुनाई जाए तो आज क्लास का जो टॉपिक है वो है मैं कौन हूँ, मैं कहां से आई हूँ यो तो बच्चों ने कोर्स किया है वह समझ ही कहे होंगे की बाबा का यह पहले दिन की भट्टी है, पहला दिन का कोर्स है उसके पहले हम आज के मुर्ली के मुख्य पॉइंट को समझ लेंगे 19.10.2022 के आज के मुसापकार मुर्ली के महवाक्य है बाबा ने कहा मीठी बच्चे बाप आये हैं तुम्हें सब घुटकों से चुडाने तुम अभी इस शुकवाटिका से अशुकवाटिका में चलते हो इस विशेवेतर्णी नदी से पार जाते हो प्रश्न है मुरली का याद में बैठते समय किस बात का विखन नहीं पढ़ता और किस बात का विखन पढ़ता है उत्तर है याद में बैठने के समय किसी भी आवाज का या शोरगुल का विखन नहीं पढ़ता वह ज्यान में पढ़ता है लेकिन याद में माया का विखन जरूर पड़ता है माया याद के समय ही विग्ण डालती है अनिक प्रकार के संकल्प विकल्प ले आती है इसलिए बाबा कहते हैं बच्चे साफधान रहो माया का घुंसा मत खाओ शिपाबा जो तुम्हें अपार सुख देता है सर्व संबंधों की सेक्रीन है उसे बहुत बहुत प् गीत है रात की राही ठक मत जाना आज हसे कल रूला ना जाना तुम हो पतित पावन गौड़ फादर के स्टुडेंट तो यह पाठशाला है पाठशाला में पढ़ाई होती है मेहनत करनी पड़ती है और उन सत्संगों में मेहनत नहीं है वहाँ तो गीता सुनी गरंत सुना और घर गया वहाँ कोई थोड़े ही कहता है कि पवित्र बनो इस संसार में किसी के पास भी आप गए आज तक किसी ने पवित्र बनने का पाठ पढ़ाया और कहा कि तुम आत्मा हो किसी के पास नौलेज है ही नहीं अब जो पवित्र है वही पवित्र बनाएगा और वही पवित्रता का सागर, तो वही आएगा दभी हमें, पवित्र बनाने का पाठ पढ़ाएगा, तो बाबा कहते हैं, पवित्र बनू, यात्रा करो, आगे चलिए सब जिस्मानी यात्रा यादी बंद हो जाएंगी, जो भी हम देख रहे हैं न ये भक्ति की सामगरी, यह तो दर ज आती नहीं है, तो यहां ही उसको खतम भी होना पड़ेगा न तो यह सब दीर दीरी बंद हो जाएंगी, अभी आपने देखा ही होगा, करोना में पूरी दुनिया के सब जो भी तीर तीस्थल थे, सब भी बंद थे, इवन मंदी रंदीर सब बंद कर दिये थे, तो अभी तो तो कोई जाएंगे नहीं, अब के दारनाथ में भी देखिये कैसे कैसी सीन आपने देखी ही होंगे नि उसमें, जो गए हैं तो उन्होंने साक्षाद देखे होंगे, तो बाबा केते हैं इस तरह से, तो क्योंकि तुम्हारी यात्रा जोर होती जाएगी न, ऐसे सब आएगा तो कोई जाएंगे नहीं, हमारी यात्रा है शिवालय तरफ और शिवालय के लिए तो आपको कोई जिस्मानी सफर करने की आवशकता नहीं, पहले शिव की पूरी शिवालय में जाएंगे, फिर शिव की स्थापन की पूरी पूरी शिवालय, शिव की स्थापना कौन सी और विश्णु के द्वारा पालना चलेगा तो उसे लिए उसे शिवालाई विश्णुपुरी दोनों को शिवालाई कहेंगे शिवापुरी को और विश्णुपुरी को क्योंकि मुक्ती जीवन मुक्ती दोनों शिवाबा ही देते हैं मुक्ती भी बाबा देते हैं और जीवन मुक्ती भी शीव बाबा देते हैं तो सतियोगी देवी घरा शीव बाबा स्थापन करते हैं आच्छा याद में आवाज का विगन पड़ नहीं सकता ज्यान सुनने में शूर का विगन पड़ेगा मनुश्य तो कहते हैं शांती करो नह इंतु योग में आवाज विखन नहीं डालता, यह तो आप समझी दे हैं, कि याद में कोई किसी तरह का रोड़ा आपके मुश्किल नहीं डाल सकता, ये च्छतों की दीवारें, ये संसार के जो भी चुरपुर की दुनिया हैं, ये जो भी कष्ट हैं, जो भी समस्याएं हैं, कोई भी शोर शराबा, ये पांच दत्मों की दुनिया का कोई भी आपको इसमें विखन नहीं डाल सकता, क्योंकि आपकी रोहानी यात्रा है, और रोहानी यात्रा में आपको कोई हिम्मत, कोई बल, कोई इस तरह से पैसा, शरीर का श्रम कुछ भी नहीं चाहिए, ये अत्म जब तक आप अपने बोजों तले दवे रहेंगे, जब तक आप खुद को शरीर में समझेंगे, खुद को शरीर समझेंगे, तब तक तो आप पे माया बोज बनेगी, आप जैसे ही हलके महसूस करेंगे, खुद को समझेंगे कि मैं आत्मा हूँ ये शरीर नहीं हूँ, ये स परमात्मा आपको याद आएगा और परमात्मा तो है ही उंचते उंच स्थान पर रहने वाला परमधाम में, तो आपकी बूधी एक दम फरिष्टा बन उड़ने लग जाएगी, है ना देह के भान से निकलना है ना तभी तो आप उड़ेंगे, बोजों की तली रहेंगे, टो को यूत के मैदान में हार नहीं खानी है, नहीं खानी चाहिए, माया पर घूसा लगाती रहती है, माया ने नाप पर घूसा लगाया, तो यह गिरा, फिर खड़े हुए, फिर नाप पर लगाया, तो यह गिर, तो बाप केते हैं, यह माया काम क्रोध के घूसे माती है, इससे तुम्हें बहुत बहुत साब धान रहना है गुसे नहीं खाने है अच्छा मीठी मीठी सी की लादी बच्चों को दे मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मौनिंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ति हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाब दादा का याद दारों गुद मौने धारना के लिए मुख्य सार है पहला बाबा ने कहा ज्यान के सब अलंकारों को धारन कर स्वादर्शन चक्रदारी तरणे तरी तरकाल तरशी अर्थात मास्टर गॉड बढ़ना है अलंकार किसके है देवी देवताओं के या ब्राह्मनों के अलंकारों को बाबा ने दिया है ब्राह्मनों को स्वदर्शन चक्रधारी कौन है ब्राम्हन आत्मा है बाबा के बच्चे त्रनेतरी कौन है बाबा के बच्चे ब्राम्हन त्रकाल दर्शी कौन है प्रमात्मा के बच्चे ब्राम्हन और मास्टर गौड बनना है तो कौन बनेंगे प्रमातमा के प्रमण बच्चे दूसरा बाप के राइट हैंड धर्मराज को स्मृती में रख कोई भी विकर्म नहीं करने है पावन बनने की प्रतिग्या करके विकार में नहीं चाना है जो सफत हथा लेते हैं, जो दान दे देते हैं उदान कभी वापस नहीं लेना है अच्छा वर्दाने बाप का वर्दान है द्रणप प्रतिग्या द्वारा अलबेलेपन के लूस स्क्रू को ताइट करने वाले तीब्रपुर्शार्थी भव प्रतिग्या में लूस होने का मूल कारण है अलबेलापन जैसे कितनी भी बड़ी मशिनरी हो लेकिन एक छोटा सा स्क्रू लूस हो जाता है तो सारे मशिन को बेकार कर देता है वैसे प्रतिग्या को पूरा करने के लिए प्लान बहुत अच्छी बनाते हो पूर्शाथ भी करते हो लेकिन पूर्शार्थवा प्लान को कमजोर प्लेन कमजोर हो जाते हैं करने का स्क्रू एक ही है अलबेलापन जग्मी जुर्मी में लग जाना वह नई-नई रूप में आता है सीलूट स्क्रू को टाइट करो मुझरिप आप समान बनना ही है इसी थरह संकल्प सिती प्रपुर्शार्थी बन जाएंगे और बाबा ने देखिए यदि आप कड़ी माया में आते भी हैं तो बाबा ने कितने सारे बताये हैं कि आप अमरे त्रेलर अपने आपको तो भरो ही शक्तियों से और वो शक्तियों का पूरे दिन इस्तेमाल करो सुबा जैसे आप जो श्रेष्ट संकल्पों के साथ में उठींगे जैसे शुरुआत करेंगे शुब संकल्पों का भूजन करेंगे तो आत्मा को बल मिलेगा आत्मा को बल मिलेगा और प्रमात्मा के पास उन बुद्धी से चाहिए और अच्छे अच्छे प्रमात्मा के महावाद्यों का मानन चिंतन करिए तो यह से बबन कितने सारी युगतियां बताई हैं तो माया इस तरह से आप अपने जो भी लूट स्कुरू है वो टाइट कर सकते हैं अच्छे अस्लोकन है बेहद की वैराग्य वरत्य की वरत्य समय की समेपता का फांडेशन अज मातेश्वरी जी के अनमोल महावाद्य हैं अभी तो यह सारी दुनिया जानती है कि परमात्मा एक है उसी परमात्मा को कोई शक्ती मानते हैं कोई कुद्रत कहते हैं, मतलब तो कोई न कोई रोप में जरूर मानते हैं, कोई दुख में याद करते हैं, कोई हमेशा याद करते हैं, कोई सुख में याद करते हैं, कोई बहुत अधिक बिगड़ जाता है तब याद करते हैं, कोई-कोई फिर वेलकुल भी नहीं मानते हैं, मातेश्वरी जी के अनमोल महावाख्य, अभी तो यह सारी दुनिया जानती है कि परमात्मा एक है, उसे ही परमात्मा को कोई शक्ति मानते हैं, कोई कुदरत कहते हैं, मतलब तो कोई न कोई रोप में जरूर मानते हैं, तो जिस वस्तु को मानते हैं, अवश्य वह कोई वस्तु होगी, तब तो उनके उपर नाम पुड़े हैं, परन्तु उस एक वस्तु के वारे में इस दुनिया में जितने भी मनुश्य हैं, उतनी मत्मतांतर हैं, परन्तु चीज फिर भी एक ही है, ठीक वैसे ही, जैसे आपके पहत्तमंघर में, बहुत सारे मशीन हैं, इलेक्ट्रिक चीज़ हें, इलेक्टरिक वस्तुएं हैं, फिरीज है, मशीन है, आपके पास में आजकल डिश।ष़र आ गया है, पंक खाषइ, टी भी है, असी है, कूलर है, ना चाने कितने सारे आपके पास में वस्तुवान यह Waarच बत्रय करब़ेंि उसी हो लीकिन उसे चलाने वाला कौं था बिजली कहां से आती है, मीटर से, मीटर सबका एक ही ही है, पावर एक से ही आते हैं, भलुने आप फिर कई तरीके से इस्तेमाल करते हैं, कई तरह से उनका आपो प्योग करते हैं, तो फिर यही तो है, पर्रम पिता, पर्मात्मा, भलुनको नाम रूप से चानते हैं, अलग- भी वही बात वही रूल-फॉलो होता है। जैसे बाबके मातेश्वरी जी के महावाक्य हैं, तो मनुषिक्यान एक मत हैं। परनतु छीज फिर वएक है, उसमें मुख्य चार मत aid सुनाते हैं। क्लिछ वर्द ही गुद्रत हैं म Benni हो यहां इन बंग मता box तो लग कि अब मातिर्शोरी ज़ृति प्रकरती हैं और पर समस्छा नहीं है अब देखो जगत को मानते हैं परंतु जिस परमात्माने जगत रच्जा उस जगत के मालिक को नहीं मानते। दुनिया में जितने अनेक मनुष्य हैं उन्हों की इतनी मतें आखरीन भी इन सभी मतों का फैसला स्वयम परमात्मागर करता है। इस सारे जगत का निर्नाय परमात्मार करता है अधवा जो सर्वोत्तम सर्व शक्ति वान होगा वही अपनी रच्जना का निर्नाय विस्धार पूरवत समझाएगा वही हमें रच्जता का वही तो बताएगा। तो रज्टा का भी परिच्वाही देते हैं, खुद का भी और हम सब का भी, और फिर अपनी रज्चना का भी परिच्वाही देते हैं, कई मनुश्य ऐसे प्रश्ण पूछते हैं, हमको क्या सावती है कि हम आत्मा हैं, अब इस पर समझाया जाता है, जब हम कहते हैं अहम आत्म उस परमात्मा की संपान है अब यह है अपने आप से पुछने की बाद हम जो सारा दिन में मैं कहता रहता हूँ वो कौन सी पावर है और फिर जिसको हम याद करते हैं वो हमारा कौन है जब कोई को याद किया जाता है तो जरूर हम आत्माओं को उन्हों द्वारा कुछ हर समय उनकी याद रहने से ही हमको उस द्वारा फ्राक्ती होगी देखो मनुष्य जो कुछ करता है जरूर मन में कोई ना कोई शुभिक्षा अवश्य रहती है कोई भी सुख की कोई कोई शान्ती की इक्षा तो कोई जरूर सब इक्षा अत्पन होती है किसी को अपनी बिग वाला है और जिस द्वारा वो एक्षा पूर्ण होती है वो अवश्य को देने वाला जरूर है तब ही तो उनको याद किया जाता है अब इस राज को पूर्ण रिती से समझना है वह कौन है या बोलने वाली शक्ति में स्वयम आत्मा हूं जिसका आकार जोती विंदू में सल है जब मनुष्य स्थूल शरीर जूटा है तो वो निकल जाती है भली नाखों से नहीं दिखाई पड़ती है अब इससे सिथ है कि उसका स्थूल आकार नहीं है परन्तु मनुष्य महसूस अवश्य करते हैं कि आत्मा निकल गई तो हम उसको आत्मा ही कहेंगे जो आत्मा जोती स्वरूप है तो अवश्य उस आत्मा को पैदा करने वाला परमात्मा भी उसकी ही रूप मुआफिक होगा जो जैसा होगा उनकी पैदाईश भी वैसी होगी फिर हम आत्मा उस परमात्मा को क्यों कहते हैं कि वो हम सर्वात्मा उसे परम हैं क्योंकि उनके ऊपर कोई भी मार प्रमात्मां के आज के क्लास में कहने वाली। मैं कौन हूँ थोड़ा विस्तार से जानेंगे और यह परमात्मा के क्लास का सबसे पहला अध्याय है तो आज हम इस क्लास में मैं कौन हूँ को जानेंगे मातेश्वरी जी के अनमोल महावाख्य अभी तो यह सारी दुनिया जानती है कि परमात्मा एक है उसे ही परमात्मा को कोई शक्ती मानते हैं कोई कुदरत कहते हैं मतलब तो कोई न कोई रूप में जरूर मानते हैं तो जिस वस्तु को मानते हैं, अवश्य वह कोई वस्तु होगी, तब तो उनके उपर नाम पुड़े हैं, परन्तु उस एक वस्तु के वारे में, इस दुनिया में जितने भी मनुश्य हैं, उतनी मते हैं, मतमतांतर हैं, परन्तु चीज फिर भी एक ही है. ठीक वैसे ही, जैसे आपके पहल घर में, बहुत सारे मशीन हैं, इलेक्ट्रिक चीज हैं, इलेक्ट्रिक वस्तु हैं, फ्रिज हैं, कूलर हैं, वाशिंग मशीन हैं, आपके पास में आजकल डिश वाशर आगय हैं, पंखा हैं, डीवी हैं, इसी हैं, कूलर हैं, ना चाने कितन लेकिन चाहे वो इलेक्ट्रिक गैस हो, चाहे आपके पास में फ्रिज हो, कूलर हो, पंखा हो, ऐसी हो, जो भी हो, लेकिन उसे चलाने वाला कौन है, बिजली, बिजली कहां से आती है, मीटर से, मीटर सबका एक ही ही है, पावर एक से ही आते हैं, भलुने आप फिर कई तरीके से इस्तेमाल करते हैं, कई तरह से उनका आप उप्योग करते हैं, तो फिर यही तो है, पर्रम पिता, पर्मात्मा, भल उनको नाम रूप से चानते हैं, अलग-अलग समय पर अलग-अलग तरह से उनको याद करते हैं, किसी का कोई समय, किसी का कोई समय, लेकिन है, तो एक ही तो यहां भी वही बात वही रूल फॉलो होता है जैसे बाबा के माते शुरी जी के महाँ वाक्य हैं तो मनुशिकियान एक मत हैं पर दूचीज फिर भी एक है उसमें मुख्य चार मतें सुनाते हैं कोई कहता है इश्वर सर्वत्र है कोई कहता है ब्रह्म ही सर्वत्र है कहते हैं सर्वत्र ब्रह्म ही ब्रह्म है क्रिश्न ही क्रिश्न है कोई कहता है इश्वर सत्यम माया मत्यम कोई कहता है इश्वर है ही नहीं कुद्रत ही कुद्रत है वो फिर इश्वर को नहीं मानते नास्ति को रास्तिक दो तरह के हैं अब यहां हमें ग्यान में बताया कि जो भक्ति करते हैं वो नास्तिक हैं और हम आस्तिक हैं और भक्ति वाले समझते हैं जो ग्यान में चल रहे हैं वो नास्तिक हैं हम आस्तिक हैं तो अलग अलग है अब माते शुरी जी कहती है कि अब यह हैं इतनी बोतों समझते हैं जगत प्रक्रती है बाकी कुछ है नहीं इस तरह से समझते हैं अब देखो जगत को मानते हैं परंतु जिस परमात्माने जगत रच्जा उस जगत के मालिक को नहीं मानते हैं दुनिया में जितने अनेक मनुष्य हैं उन्हों की इतनी मतें आखरीन भी इन सभी मतों का फैसला स्वयम पर्मातमा करता है। इस सारे जगत का निरनाई प्रमात्मा आकर करता है अध्वा जो सरबोत्तम सरशक्ति वान होगा वही अपनी रचना का निरनाई विस्तार पूरबग समझाएगा, वही हमें रचता का परिवश्य देते हैं, कौन देती हैं परिचय आकर? जो रचता बाप है वही रचना का परिचय देंगे अपने बाल बच्चों का सही रीती कांदान का जो भी बताएंगे वो कौन बताएगा जो रच्टा होगा वही तो बताएगा तो रच्टा का भी परिच्व वही देते हैं खुद का भी और हम सब का भी और फिर अपने रच्णा का भी परिच्व देते हैं कई मनुश्य ऐसे प्रश्ण पूछते हैं, हमको क्या सावती है कि हम आत्मा हैं? अब इस पर समझाया जाता है, जब हम कहते हैं अहम आत्मा उस पर मात्मा की संतान है, अब यह है अपने आप से पुछने की बात, हम जो सारा दिन में मैं कहता रहता हूं वो कौन सी पावर है? और फिर जिसको हम याद करते हैं, वो हमारा कौन है? जब कोई को याद किया जाता है, तो जरूर हम आत्माओं को उन्हों द्वारा कुछ चाहिए, हर समय उनकी याद रहने से ही हमको उस द्वारा प्राप्ती होगी, देखो, मनुश्य जो कुछ करता है, जरूर मन में कोई शुब इक्षा अवश्य रहती है, कोई भी सुख की, कोई को शांती की इक्षा, तो कोई जरूर सब इक्षात्पन होती है, किसी को अपनी बिगड़ी बनाने के लिए याद करना होता है, कोई शुब कर्म करते हैं, शुब कार्य घर में होता है, तब प्रमात्मा का बड़ा बारी पूचा रखते तो इस तरह से अवश्य कोई लेने वाला है और जिस द्वारा वो एक्षा पूर्ण होती है वो अवश्य कोई देने वाला जरूर है तब ही तो उनको याद किया जाता है अब इस राज को पूर्ण रिती से समझना है वह कौन है या बोलने वाली शक्ति म स्वयम आत्मा हों जिसका आकार जोती विंदू मिसल है जब मनुष्य स्थूल शरीर छोड़ता है तो वो निकल जाती है भली नाखों से नहीं दिखाई पड़ती है अब इससे सिथ है कि उसका स्थूल आकार नहीं है परन्तु मनुष्य महसूस अवश्य करते हैं कि आत्मा निकल गई तो हम उसको आत्मा ही कहेंगे जो आत्मा जोती स्वरूप है तो अवश्य उस आत्मा को पैदा करने वाला परमात्मा भी उसके ही रूप मुआफिक होगा जो जैसा होगा उनकी पैदाईश भी वैसी होगी फिर हम आत्मा उस परमात्मा को क्यों कहते हैं कि वो हम सर्वात्माओं से परम है क्योंकि उनके ऊपर कोई भी माया का लेप छेप नहीं है वो सद्गती दुर्गती में आते ही नहीं जो सद्गती दुर्गती में नहीं आएगा तो वो कैसा होगा उसकी आत्मा में लेप छेप लगे गई नहीं जो दुख सुख में नहीं आते बाकि कि हम आत्माओं के उपर माया का लेप छेप अवेशी लगता है क्योंकि हम जनम मरण के चुक्र में आती हैं अब यह है आत्मा और परमात्मा में फर्क अच्छा ओम शांती अब हम समझेंगे आज के क्लास में मैं कहने वाली मैं कौन हूं थोड़ा विस्तार से जानेंगे और यह परमात्मा के क्लास का सबसे पहला अध्याय है तो आज हम इस क्लास में मैं कौन है को जानेंगे तो हम आज की क्लास में समझेंगे जो बाबा आए दिन अपने ग्यान मुर्ली के महावाक्यों में लिखा करते हैं कि बच्चो सात रोज की भटी में पक करके फिर कहीं पर भी रहो दुनिया के किसी भी गोने में जाओ लेकिन पहले सात रोज की भटी में अच्छी तरीके से खुट को पकाओ तो आए हम जानते हैं कि सात रोज की भटी क्या है और उसके सात रोज में जो पहला दिन है उस दिन कौन सी भटी में बाबा हमें पकाना चाहते हैं तो उ आज का क्लास बहुत अच्छा लगेगा और अच्छा लगे तो कॉमेंट में जरूर बताएए ताकि हिम्मत मिले और आपके इसने हिसे में और भी अच्छे क्लास बना सकूँ तो साथ दिनों के कोर्स का पहला दिन है और उसमें हम चानेंगे कि आज क्या प्रमात्मा हम से कहना चाहते हैं आज पवने भट्टी में कहा आत्मा क्या है और मन क्या है अपनी सारे दिन की बातचीत में मनुष्य प्रती दिन ना जाने कितनी पार मैं शर्ब्द का प्रियोग करते हैं परन्तु यह एक अश्चर्य की बात है कि प्रती दिन मैं और मेरा शर्ब्द का अनेका अनेक बार प्रियोग करने पर भी मनुष्य यथार्थ रोप में यह नहीं जानते कि मैं कहने वाले सत्ता का स्वरूप क्या है अर्थाथ मैं शर्ब्द जिस फस्तू का सूचक है वह क्या है आज मनुष्य ने साइंस द्वारा बड़ी बड़ी शर्ब्द शाली चीजों तो बना डाली हैं उसने संसार की अनेक पहेलियों का उत्तर भी जान लिया है और वह अनेक जटिल समस्या का हल ढूंड निकलने में भी खुब लगा हुआ है ना परन्तु मैं कहने वाला कौन है इसकी बारे में यह सत्यता को साइंस नहीं जानता अर्थात वह स्वयम को नहीं पहचानता आज किसी मनुशिय से पूछा जाए कि आप कौन है तो वो छट से क्या कहेगा कि मेरा नाम फलाना है वो अपने शरीर का नाम बता देगा पूछा जाएगा कि आप क्या करते हैं तो वो अपना बिचनिस होगा जॉब होगा स्टुटन्ट होगा बता देगा उसके पिता का नाम पूछेंगे तो शारीरिक पिता का नाम बता देगा कि फलाने का मैं बेटा हूँ फलाना मेरे पिता जी है और घर का पता पूछेंगे तो जहां वो जो आपके लिए रह रहा होगा वो बता देगा और जहां उसके पिता रहते हैं वो बता देगा बस इतना ही अपना नाम पता बताएगा वास्तों में मैं शब्द शरीर से भिन चेतन सत्ता आत्मा का सुच्चक है जैसा कि चित्र में दिखाया गया है मनुश्य जीब आत्मा आत्मा और शरीर को मिला कर बनता है जैसे शरीर पांच दत्वों जल, बायू, अगली, आकाश और प्रत्वी से बना हुआ है वैसे ही आत्मा मन, बुध्धि और संसकार में होती है आत्मा में ही विचार करने और निर्णय करने की शक्ती होती है तथा वह जैसा कर्म करती है उसी के अनुसार उसकी संसकार बनती है आत्मा एक चैतन एवं आविनाशी जूती बिंदु है जोकी मानव देह में प्रकुटी में निवास करती है जहां हम तिलकादी लगाती है जैसे रातरी को आकाश में जगमगाता हुआ तारा एक बिंदु सा दिखाई देता है वैसे ही दिव्य द्रिष्टी द्वारा आत्मा भी एक तारे की तरह ही दिखाई देती है उसे हम सिर्फ दिव्य द्रिष्टी से देख सकते हैं इन स्थूल नेत्रों से आत्मा और तर्मात्मा दोनों को नहीं देखा जा सकता इसलिए एक प्रसित पद में कहा गया है ब्रकुटी में चमकता है एक अजब तारा, गरीवानु साहिबा, लगदाय प्यारा अत्मा का वास ब्रकुटी में होने के कारण ही मनुश्य गहराई से सोचते समय यही हाथ रखता है कहते हैं करम पे हाथ क्यों रखे बैठे हो, क्या हुआ, क्यों हम वहाँ हाथ रखते हैं क्योंकि वही आत्मा सोचने का कारे करती है तो जब वह यश्क कहता है कि मेरे तो भागे खोटे हैं तब भी वह यही हाथ रखता है आत्मा का यहां वास होने के कारण ही भक्त लोगों में यहां ही बिंदी अथ्वतिलक लगाने की प्रथा है यहां आत्मा का संबंध मस्तिश्क से जुड़ा है और मस्तिश्क का संबंध सरे शरीर में फैले ज्यान तंतुओं से है आत्मा में ही पहले संकल पुठता है और फिर मस्तिश्क तथा तंतुओं द्वारा व्यक्त होता है आत्मा ही शान्ती दुख का अनुभो करती है तथा निर्णाय करती है और उसी में संसकार रहते हैं अत्मा से अलग नहीं है अत्मा से अलग नहीं है मन बुध्धी संसकार ये आत्मा है परन्तों आज आत्मा स्वयम को भूल कर देह स्त्री पुरुष बुढ़ा जवान इत्यादी मान वैठी है यह देह अभिमान ही दुख का कारण है उपरोक्त रहसे को मोटर के ड्राइवर के उदाहरन द्वारा भी स्पर्ष्ट किया गया है शरीर के समान है तथा आत्मा इसका ड्राइवर है आप घर है शरीर रूपी घर तो आत्मा उस घर में रहने वाली किराय से शरीर लेया है और उस मकान में रहने वाली मालिक आत्मा है गाड़ी का ड्राइवर आत्मा है इस शरीर उपी गाड़ी कर्थत जैसे ड्राइवर का ड्राइवर मोटर का नियंतरन करता है उसी प्रकार आत्मा शरीर का नियंतरन करती है आत्मा के बिना शरीर निश्प्राण है जैसे ड्राइवर के बिना मोटर अतब वरंपिता प्रमात्मा कहते हैं कि आपने आपको पिचानने से ही मनुशी सरी रूपी मोटर को चला सकता है और अपने लक्ष गंतव्य स्थान पर पहुँच सकता है अन्यथा जैसे कि ड्राइवर कार चलाने मेंने पुणना होने की कारण दुरघटना अक्सिडेंट का शिकार बन जाता है और कार उसकी आतरियों को क्या होता है चोट भी लग जाती है इसी प्रकार जिस मनोशे को अपनी पैचान नहीं है वो स्वयम तो दुखी और शान्त होता ही है साथ में अपने संपर्क में आने वाले मित्र संबंधियों को भी दुखी वाह शान्त बना देता है अतर सच्चे सुखवा सच्ची शान्ती के लिए स्वयम को जानना आतियावश्यक है मैं को मारना नहीं है मैं को जानना है मैं से मेरा क्या है मेरा मेरा कहने वाली ये कौन है तो मैं आत्मा हूँ आपसे कहा जाए कि आप कैसे सुनते हैं आप क्या कहोगी हम कानों से सुनते हैं फिर मैं आपसे कॉश्चन करती हूँ कि ठीक है यदि आप कान से सुनते हैं तो जब आपको उम्रत खोशित कर दिया जाता है तब आप कान से क्यों नहीं सुन सकते शरीर देह का अंत होता है, क्यों अंत हो गया, क्योंकि उसमें जो प्रान थे वो निकल गया, वो प्रान कौन है, जिसके द्वारा कान सुन रहे थे, वही तो आत्मा थी, आत्मा ने जैसे ही शरीर छोड़ा, कानों ने सुनना बंद कर दिया, आख ने देखना बंद कर दिया, हाथों ने कर्म करना बंद कर दिया, पैरों ने चलना बंद कर दिया, मुख ने बोलना बंद कर दिया, तो वह सब कराने वाली शरीर के द्वारा आत्मा थी, और कर्म चार कौन थे कर्मेंद्रियां थें तो हम कानों सी नहीं सुनते हमारे अंदर बैठी ब्रकुटी के बीच विराजमान एक शांत स्वरूप शक्ति शुरूप चैतन्य आत्मा है वह आत्मा इन कर्मेंद्रियों के द्वारा करती है तो आज के इस क्लास में आपने पहले दिन की भट् आओ संचा और प्रमात्मा ने आपको यह समझाया तो इसी तरीके से हम डेली क्लास किया करेंगे जिसमें साथ रोज की भट्टी फिर और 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 नए-णए युक्ती से हम प्रमात्मा की परिचान करेंगे और आप सभी को पसंद आएगा आजका क्लास जरूर से तो ज़ प्रमात्मा की याद में रहे सिर्फ औ सिर्फ प्रमात्मा को याद करने की ये नई नई युक्तिया जिससे बादानक वहारो कि प्लें निर्मान सुरीं प्रमात्मा की पह arrange अच्छा ओं शांती शुक्रियां। आप सभी भाइको बापदादा की बुटनाइट, बुटनाइट, ओम्षाटी.